नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिसंबर तक गिर जाएगी Hemant सरकार, विधायक सरजू राय का दावा। भारतीय जनतंत्र मोर्चा के मुख्य संरक्षक और जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने दावा किया है कि Hemant सरकार पर गंभीर संकट है, सरकार दिसंबर का महीना पार नहीं कर पाएगी। यहाँ मोर्चा के प्रतिनिधि सम्मेलन में उन्होंने कहा है कि जो संकेत और सूचनाएं आ रही है उससे प्रतीत होता है कि सरकार दिसंबर तक शायद ही बरकरार रहे। सरकार विधि सम्मत तरीके से काम नहीं कर रही है, भ्रष्टाचार बेहद ही तेजी से बढ़ रहा है और सरकार से शिकायत करने के बावजूद कोई असर नहीं हो रहा। सरजू राय ने कहा है कि लोग ईडी की मंशा पर सवाल उठाते हैं, पूछते हैं कि ईडी सिर्फ विपक्षी पार्टियों के ही खिलाफ कार्रवाई करती है, क्या ईडी पक्षपात तरीके से काम नहीं करती? हो सकता है कि कहीं ईडी पर पक्षपातपूर्ण रवैया का आरोप सत्य हो, लेकिन क्या ईडी जिन चीज़ें, जिन तथ्यों, जिन दस्तावेजों को बाहर निकाल रही है वह भी गलत है? मेरा सवाल यह है कि ईडी ने जिनके विरुद्ध भी कार्रवाई की है उस कार्रवाई में कोई मीन मेख निकला हो तो उसे सार्वजनिक करना चाहिए। अगर कोई भ्रष्टाचार कर रहा है तो ईडी कार्रवाई करेगी। भारत ने जापान को चार जीरो से रौंद कर खिताब जीता। भारत ने जापान को चार जीरो से रौंद कर महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का खिताब जीत लिया है। झारखंड महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में भारत व जापान के बीच रविवार को खिताबी भिड़ंत हुई। बता दें, Ranchi के मरांगोम के Jaipal Singh Munda Astroturf hockey stadium में भारत ने जापान को चार जीरो से पराजित कर दिया। झारखंड के Cm Hemant सोरेन फाइनल मुकाबला देखने हॉकी स्टेडियम पहुंचे और महिला हॉकी खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाया। इधर कांस्य पदक मुकाबले में चीन ने कोरिया को दो एक से हरा दिया है और कांस्य पदक जीत लिया। Ranchi में पीएम मोदी का भव्य तरीके से होगा स्वागत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 15 नवंबर को धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी जिले के उलिहातू आ रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की झारखंड यात्रा को ऐतिहासिक बनाने के लिए Ranchi महानगर भारतीय जनता पार्टी ने Ranchi में बैठक की। इसमें झारखंड भाजपा के प्रदेश महामंत्री और राज्यसभा सांसद आदित्य साहू ने भी शिरकत की। बैठक में Ranchi में पीएम मोदी के भव्य स्वागत से लेकर Ranchi से खूंटी तक की योजना तैयार की गई। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि पीएम मोदी को सुनने के लिए Ranchi से बड़ी संख्या में कार्यकर्ता खूंटी के उलिहातू भी जाएंगे। इस मौके पर राज्यसभा सांसद और प्रदेश भाजपा के महामंत्री आदित्य साहू ने बताया है कि 15 नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खूंटी जिले में भगवान बिरसा मुंडा के जन्मस्थली उलिहातू आ रहे हैं।
आईएएस हो या चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी, हमारे लिए एक समान, Cm Hemant. झारखंड जगुआर में कार्यरत पुलिसकर्मियों को सातवें पीआरसी के आलोक में विशेष सुविधा व भत्ता को पुनरीक्षित करने के प्रस्ताव पर राज्य मंत्रिपरिषद से मंजूरी मिलने पर झारखंड चतुर्थ वर्गीय पुलिस कर्मचारी संघ और झारखंड जगुआर ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का आभार जताया है। रविवार को ढोल नगाड़े के साथ मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय पहुंचकर उन्होंने मुख्यमंत्री का जोरदार अभिनंदन और स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर कहा है कि आईपीएस हो या चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी, हमारे लिए सभी एक समान हैं। सरकार सभी को एक नजरिए से देखती है। आप सभी सरकार के आंख, नाक और कान हैं। आप राज्य की जनता की सेवा करें, सबके हितों का ध्यान सरकार रखेगी। आठवीं बोर्ड के रजिस्ट्रेशन के लिए निजी विद्यालयों से नहीं मांगी गई जानकारी। आठवीं बोर्ड परीक्षा 2024 के रजिस्ट्रेशन के लिए जिले के सरकारी विद्यालयों से बच्चों की संख्या के साथ पूरी जानकारी मांगी गई है। इसके लिए डीएससी भूतनाथ रजवार ने निर्देश जारी किया था। शनिवार तक जानकारी जमा करनी थी, लेकिन निजी विद्यालयों को इसकी जानकारी नहीं दिए जाने से झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने नाराजगी जताई है। संगठन के जिला सचिव इरफान खान ने कहा है कि निजी विद्यालयों के साथ दोहरी नीति के खिलाफ झारखंड प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन जल्द जिला कमेटी की बैठक करेगा। उन्होंने कहा है कि सरकारी स्कूलों का कक्षा आठवीं के बच्चों की संख्या गुप्त रूप से ले ली गई, जबकि निजी विद्यालय भी यू डैश कोड ई विद्यावाहिनी भरते हैं, तो उनके बच्चों का कक्षा आठवीं की सूची क्यों नहीं ली गई। नक्सलियों की बड़ी साजिश विफल, तीन आईडी बरामद। कोल्हान के जंगल में सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए नक्सलियों के द्वारा लगाए गए तीन आईडी बम को सुरक्षा बलों ने बरामद कर एक नक्सली साजिश को विफल कर दिया है। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया है कि अभियान के दौरान रविवार को टोटो थाना के तुम्बाहाका व रेंगड़ा हातू के पास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में सुरक्षा बलों को टारगेट करने के उद्देश्य से नक्सलियों के द्वारा पहले से लगाए गए पाँच किलोग्राम के तीन आईडी बम बरामद की और सुरक्षा की दृष्टि से उसी स्थान पर बम निरोधक दस्ते की सहायता से नष्ट कर दिया गया है। लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है। राज्य में पार्टी संगठन की जिला और विधानसभावार ताकत का आकलन करने के लिए प्रदेश अध्यक्ष ने रविवार को पुरानी विधानसभा सभागार में सभी जिला अध्यक्षों और विधानसभा प्रभारियों के साथ समीक्षा बैठक की। इस समीक्षा बैठक में कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की, शहजादा अनवर, जलेश्वर महतो भी शामिल हुए। समीक्षा बैठक की जानकारी देते हुए प्रदेश प्रवक्ता सतीश पॉल मुंजानी ने बताया है कि उन्नीस अक्टूबर 2023 को वर्चुअल बैठक में प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने संगठन सशक्तिकरण अभियान के तहत पंचायत और बूथ स्तर तक संगठन की संपूर्णता को लेकर टास्क दिया था।
चीन ने कोरिया को दो एक से हराकर जीता कांस्य पदक। चीन ने झारखंड महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 में कांस्य पदक जीत लिया है। चीन ने रविवार को Ranchi के Marang Gompe Jaipal Singh Munda institute of hockey stadium में खेले गए कांस्य पदक मुकाबले में कोरिया को दो एक से हरा दिया। चीन के लिए ई चीन ने तीसरे और तियातियन लोव ने सैंतालीसवें मिनट में गोल किए। वहीं कोरिया के लिए एकमात्र गोल सुजीन n ने अड़तीसवें मिनट में गोल दागा। आपको बता दें कि कोरिया को चौथे, मलेशिया को पांचवें और थाईलैंड को छठे स्थान से संतोष करना पड़ा है। राहुल सोनिया कभी भारत माता की जय नहीं बोल सकते, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कांग्रेस पार्टी को भ्रष्टाचार की जननी और सनातन विरोधी करार दिया है। साथ ही कहा है कि छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में उसका सुपड़ा साफ हो जाएगा। बाबूलाल मरांडी ने धमतरी जिला के सिहावा विधानसभा क्षेत्र में एक जनसभा को संबोधित करते हुए ये बातें कही। झारखंड प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष ने नगरी और घुड़ावाल में जनसभाओं को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी भ्रष्टाचार की जननी, पोषक और संरक्षक है। वह यह नहीं रुके। कहा कि कांग्रेस पार्टी लगातार तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है। कांग्रेस नेता सोनिया गांधी, राहुल गांधी कभी भी भारत माता की जय नहीं बोल सकते। Ranchi लोकसभा सीट पर झामुमो की नज़र। पश्चिमी सिंहभूम सीट कांग्रेस की जगह झामुमो लड़ना चाहता है। इसकी मांग वहां की जिला कमेटी से लेकर तमाम विधायक भी पार्टी के समक्ष रख चुके हैं। अब Ranchi लोकसभा सीट पर भी झामुमो लड़ना चाहता है। झामुमो जिला समिति ने बैठक कर यह मांग रखी है। बैठक का मिनट्स तैयार कर पार्टी को सौंपी गई है, जिसे पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के पास भेजा गया है। झामुमो Ranchi जिला के अध्यक्ष मुश्ताक आलम ने कहा है कि Ranchi लोकसभा सीट पर लगातार सहयोगी दल कांग्रेस के उम्मीदवार ही खड़े होते रहे हैं, पर पार्टी के कार्यकर्ताओं की इच्छा है कि इस बार झामुमो लड़े। इसकी वजह भी है कि पार्टी यहां मजबूत स्थिति में है। झारखंड महिला एशियाई मैच के दौरान भीड़ पर पुलिस ने किया हल्का बल प्रयोग। भारत और जापान के बीच झारखंड महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी मैच के दौरान भीड़ अनियंत्रित होने पर पुलिस ने हल्का बल प्रयोग किया है। इसमें किसी के घायल होने की सूचना नहीं है। दरअसल ग्राउंड की क्षमता 6000 लोगों की है, लेकिन रविवार होने के कारण उत्साही लोग भारी संख्या में वहां पहुंच गए। बताया जा रहा है कि करीब बीस हज़ार लोग मैदान पहुंच गए, जिसके कारण वहां अनियंत्रण की स्थिति बन गई। रविवार को महिला हॉकी फाइनल को लेकर लोगों में दीवानगी दिखी। क्रिकेट वर्ल्ड कप के बीच Ranchi की जनता पर हॉकी का बुखार चढ़ा हुआ है। भारतीय टीम अजय रहते हुए फाइनल में पहुंची है।
स्टूडेंट्स को पढ़ाई के दौरान मिलेंगे पैसे। झारखंड के सरकारी विश्वविद्यालयों में सामान्य स्नातक की पढ़ाई पूरी करने वाले छात्र छात्राओं को विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में एक साल का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए उन्हें प्रति माह स्टाइपेंड भी मिलेगा। राज्य सरकार ने डिप्लोमा इंजीनियरिंग के साथ साथ गैर अभियंत्रण स्नातकों का भी एक साल का अप्रेंटिसशिप कराने का फैसला लिया है। सरकार ने इस योजना को अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग ने इसे लेकर आदेश भी जारी कर दिया है। राज्य सरकार ने अप्रेंटिसशिप एक्ट के तहत 2021 में डिप्लोमा तथा इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी करने वाले विद्यार्थियों को अप्रेंटिसशिप कराने का निर्णय लिया था। इसमें निर्धारित राशि राज्य सरकार देती है, जबकि शेष राशि प्रतिपूर्ति के रूप में भारत सरकार के बोर्ड ऑफ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग पूर्वी क्षेत्र द्वारा किया जाता है। वित्त रहित स्कूल कॉलेज अनुदान के लिए नहीं कर सकते आवेदन। वित्त रहित स्कूल तथा कॉलेज वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए तब तक ऑनलाइन आवेदन नहीं करेंगे जब तक चौगुना अनुदान करने के प्रस्ताव पर कैबिनेट की स्वीकृति नहीं ली जाती। वित्त रहित संघर्ष मोर्चा की शनिवार को धुरवा स्थित सर्वोदय बाल निकेतन उच्च विद्यालय में हुई बैठक में इस संबंध में निर्णय लिया गया। इसमें वित्त रहित संस्थाओं के शिक्षकों एवं कर्मचारियों को राज्य कर्मी का दर्जा देने पर भी शीघ्र निर्णय लेने की मांग उठी है। अपनी मांगों को लेकर आंदोलनरत वित्त रहित स्कूलों एवं कॉलेजों के शिक्षक एवं कर्मी 8 नवंबर को शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों का पुतला दहन करेंगे। बोकारो में मंदिर की मूर्ति तोड़े जाने पर भारी बवाल। झारखंड के बोकारो में सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहां बेरमो प्रसिद्ध शिव मंदिर की मूर्ति रविवार सुबह असामाजिक तत्वों ने क्षतिग्रस्त कर दिया। घटना की जानकारी मिलते ही आसपास के सैकड़ों लोग मंदिर के पास जमा हो गए और सड़क जाम कर प्रदर्शन करने लगे। साथ ही मूर्ति तोड़ने वाले लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और गिरफ्तारी करने की मांग करने लगे। पूरा मामला ललपनिया थाना क्षेत्र स्थित छरछरिया झरना का है। बता दें, ऐसे में घटना की सूचना मिलने पर आनन फानन में स्थानीय पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और आक्रोशित लोगों को समझाने बुझाने का प्रयास किया। देखते ही देखते आसपास के और सैकड़ों लोग जुट गए। इसे देखकर कई थानों के पुलिस को घटनास्थल पर भेज दिया गया है। रांची से पाकुड़ जा रही बस पलटी, एक की मौत, दस घायल। रांची से पाकुड़ जा रही बस ओरमांझी में दुर्घटनाग्रस्त हो गई। यह हादसा रविवार की देर रात की हुई है, जहां पाकुड़ जा रही पप्पू ट्रेवल्स नाम की बस बीच सड़क पर पलट गई। इस हादसे में एक यात्री की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि 10 से अधिक यात्री घायल हुए हैं। घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पुलिस पहुंची और स्थानीय लोगों की मदद से घायल यात्रियों को अस्पताल भिजवाया। राहत बचाव का कार्य जारी है।
हॉकी चैंपियंस फाइनल मैच देखने पहुंचे Cm Hemant. रविवार को हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल मुकाबला Ranchi के मरांग गोमके स्टेडियम में खेला गया। इसमें बतौर मुख्य अतिथि Cm Hemant सोरेन, मंत्री हफीजुल हसन, इंटरनेशनल हॉकी और हॉकी इंडिया के पदाधिकारी शामिल हुए। इस दौरान Cm Hemant सोरेन ने भारतीय खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाया। जेल में राज कर रहा था प्रेम प्रकाश। ईडी की जांच में जेल में बंद सदा के पावर ब्रोकर कहे जाने वाले प्रेम प्रकाश को लेकर हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं। अब प्रेम प्रकाश और Ranchi जेल के अफसरों और कर्मियों के बीच गहरे संबंध उजागर हुए हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस के आरोपी प्रेम प्रकाश ने दर्जन भर अफसरों और कर्मियों को आर्थिक और दूसरे तरह के लाभ पहुंचाकर जेल में हर तरह की सुविधाएं हासिल की है। झारखंड में मनी लॉन्ड्रिंग केस के आरोपी प्रेम प्रकाश ने जेल जाने के बाद कई जेल अफसरों और जेल कर्मियों को फायदा पहुंचाया। मामला संज्ञान में आने के बाद अब ईडी जेल कर्मियों को प्रेम प्रकाश के द्वारा किस तरह के लाभ पहुंचाए गए हैं, इसकी जांच शुरू कर दी है। धनबाद जेलर रहे अश्विनी तिवारी के ऊपर आय से अधिक संपत्ति का मामला। एंटी करप्शन ब्यूरो ने धनबाद में जेलर रहे अश्विनी तिवारी के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले की जांच शुरू कर दी है। जेलर के पद पर रहते हुए आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। बता दें, एंटी करप्शन ब्यूरो ने धनबाद के तत्कालीन जेलर अश्विनी तिवारी के खिलाफ पीई दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। अश्विनी पर आरोप है कि उन्होंने जेलर पद पर रहते हुए अपने ज्ञात सोर्स से अधिक आय अर्जित की है। Ranchi किशोरगंज में हुई मारपीट मामले में दो गिरफ्तार। राजधानी Ranchi के किशोरगंज चौक पर शनिवार की रात भीड़ के द्वारा एक होटल संचालक के साथ मारपीट की गई थी। मामले में कोतवाली पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मारपीट की घटना में होटल संचालक सहित दो लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए थे। गौरतलब है कि शनिवार की रात किशोरगंज चौक के पास प्रीति स्वीट्स के संचालक लाल रुद्र प्रदीप नाथ शाहदेव और उनके स्टाफ मनोज यादव पर 50 से 60 लोगों ने एक साथ मिलकर मारपीट की थी। इस हमले में दोनों गंभीर रूप से जख्मी हो गए। मामले को लेकर प्रदीप ने कोतवाली थाना में एफआईआर दर्ज कराई थी। पुलिस ने मामले में कार्रवाई करते हुए रविवार को तीन नामजद आरोपियों में से दो को गिरफ्तार कर लिया है। बीजेपी ने लगाया झारखंड में ईडी अफसरों को फंसाने की साजिश। प्रवर्तन निदेशालय ईडी की टीम राज्य में कई मामलों की जांच कर रही है। इनमें मनरेगा घोटाला, जमीन घोटाला, खनन घोटाला, शराब नीति घोटाला जैसे बड़े मामले शामिल हैं। हाल ही में Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा सेंट्रल जेल में ईडी की कार्रवाई के बाद हुए खुलासे के बाद अब झारखंड बीजेपी ने मुख्यमंत्री से पूरे मामले की सीबीआई जांच की अनुशंसा करने की मांग की है। रविवार को प्रदेश भारतीय जनता पार्टी मुख्यालय में प्रेस वार्ता के दौरान प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा है कि जहां ईडी की टीम राज्य में सरकार प्रायोजित भ्रष्टाचार को उजागर करने में लगी है, वहीं सत्ता के दलाल प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों को फंसाने में लगे हुए हैं।
Ranchi में 20 लाख की चांदी पर हाथ साफ किया। Ranchi के लालपुर थाना क्षेत्र स्थित चांदी के एक्सक्लूसिव शोरूम सिल्वर कॉलोनी में लाखों की चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। चोरी की वारदात को शनिवार देर रात अंजाम दिया गया। चोर अपने साथ लाखों के कीमती गहने और चांदी की मूर्ति उड़ा ले गए। प्रतिष्ठान में धनतेरस और दिवाली को लेकर बड़ा कलेक्शन मंगवाया गया था। बता दें, राजधानी Ranchi में चोरों का आतंक जारी है। पुलिस के नाक के नीचे इस बार चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम देकर पुलिस के सामने खुली चुनौती पेश की है। मंत्री बन्ना गुप्ता का असर रिम्स में दिखने लगा। 31 अक्टूबर को उद्घाटन कार्यक्रम में पहुँचे राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने रिम्स में नाली के पानी को सड़क पर बहते देखकर नाराजगी जताई थी और रिम्स अधिकारियों को चार दिनों में व्यवस्था दुरुस्त करने का निर्देश दिया था। मंत्री के तल्ख तेवर देखते हुए रिम्स प्रबंधन ने नाली बनाने का काम युद्ध स्तर पर शुरू कर दिया है। भले ही चार दिन में काम पूरा न हो, लेकिन काम युद्ध स्तर पर चालू हो चुका है। रिम्स निदेशक डॉक्टर राजीव कुमार गुप्ता ने बताया है कि चार दिनों के अंदर काम करना निश्चित रूप से संभव नहीं है, लेकिन अगले दो तीन दिनों में नाली का काम बेहतर हो जाएगा। Ranchi में फायरिंग, गोली मारकर हत्या। खलारी थाना क्षेत्र में एक सीसीएल कर्मी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। अपराधियों ने उस समय वारदात को अंजाम दिया जब सीसीएल कर्मी खलारी से पीपरवार की तरफ लौट रहे थे। हत्याकांड की जानकारी मिलने के बाद खलारी पुलिस मामले की तफसील में जुट गई है। मिली जानकारी के अनुसार खलारी पीपरवार बॉर्डर के पास रणविजय सिंह नाम के व्यक्ति की रविवार को गोली मारकर हत्या कर दी गई। छानबीन के क्रम में यह जानकारी मिली है कि रणविजय सिंह चतरा स्थित पीपरवार के सीसीएल कार्यालय में काम करते थे। झारखंड राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन 15 नवंबर तक। झारखंड राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन 15 नवंबर के पहले होने की संभावना है। सूत्रों ने बताया है कि राज्य सरकार इसकी तैयारी में जुटी है। अगले सप्ताह तक इसके गठन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी जाएगी। सूत्रों ने बताया है कि इस बार अध्यक्ष पद झामुमो के किसी नेता को दिया जाएगा जो विधायक नहीं है। पिछली बार विधायक सुदिव्य कुमार सोनू का नाम अध्यक्ष पद के लिए दिया गया था, पर अधिकारियों ने लाभ का पद होने की बात कहकर फाइल लौटा दी थी। अब सरकार इसमें सावधानी बरतते हुए झामुमो के ही किसी वरिष्ठ ओबीसी नेता को अध्यक्ष पद देने पर विचार कर रही है। जमशेदपुर रन ए थॉन में दौड़े सत्तावन सौ धावक। टाटा स्टील की ओर से रविवार को जमशेदपुर रन ए थॉन का आयोजन किया गया। फिटनेस के उद्देश्य से आयोजित इस दौड़ में कुल सत्तावन सौ प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। जमशेदपुर के अलावा 18 अन्य राज्यों के धावक भी इस प्रतिष्ठित दौड़ प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए शहर पहुँचे थे। एशियन गेम्स में रजत पदक हासिल करने वाली अंतर्राष्ट्रीय एथलीट ज्योति अंतर्राष्ट्रीय याराजी ने JRD Tata sport complex में फ्लैग ऑफ करके दौड़ की शुरुआत की। जमशेदपुर रन एंड थॉन में 10 किलोमीटर, 7 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 2 किलोमीटर दौड़ का आयोजन किया गया था। 10 किलोमीटर दौड़ में उत्तर प्रदेश के एथलीटों ने शानदार प्रदर्शन किया है। धन्यवाद।